जोहार साथियों, मैं Mukesh Birua. Hemant Soren ने चुनाव में बीजेपी से पीठ पीछे हमला करने का आरोप लगाया है। उन्होंने चुनौती दी है कि बीजेपी सामने से आकर लड़े। उन्होंने बीजेपी पर और भी कई आरोप लगाए हैं और उनसे सवाल पूछे हैं। इन सवालों के साथ ही उन्होंने कहा कि यदि हिम्मत है तो सामने से लड़ो, कायर अंग्रेजों की तरह लगातार पीछे से वार क्यों? Hemant Soren ने ये आरोप इस बात को लेकर लगाए हैं कि उनके पीछे सीबीआई, ईडी जैसी केंद्रीय एजेंसियां लगाई गई है। उनकी छवि को खराब करने के लिए करोड़ों रुपए खर्च किए गए। सवालिया लहजे में मुख्यमंत्री ने भाजपा से पूछा है कि ग्यारह साल से केंद्र में भाजपा की सरकार है, पाँच साल दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस तक राज्य में उनकी ही सरकार रही, खुद को डबल इंजन सरकार बोलती रही। उन्होंने पूछा कि रघुवर सरकार के पाँच साल में सिर्फ हाथी क्यों उड़ा? Hemant Soren ने कहा कि भाजपा गठबंधन वाले लोग बौद्धिक लोग हैं, वे लोग Jharkhand में बौद्धिक जहर छिड़क रहे हैं, लेकिन इनका बौद्धिक जहर यहाँ काम नहीं करेगा। भाजपा वाले लोग किसी झूठ को भी इतना कॉन्फिडेंस से बोलते हैं कि लोगों को वह झूठ सच लगने लगता है। कई तरह के आंकड़े भी ये पेश करने की कोशिश करते हैं और तब तक जब तक कि उन आंकड़ों का पोस्टमार्टम नहीं हो जाता है। इस विधानसभा चुनाव में हमने देखा कि बांग्लादेशी घुसपैठियों का आंकड़ों के बारे में हाईकोर्ट में केंद्र सरकार ने परसेंटेज वाला डेटा दिया, संख्या वाला डेटा नहीं दिया। Jharkhand पहले बिहार का हिस्सा हुआ करता था तो उस समय का डेमोग्राफी अलग आंकड़ा दिखाएगा, Jharkhand अलग होने के बाद का परसेंटेज अलग दिखेगा। आश्चर्य की बात है कि इनके परसेंटेज वाले आंकड़े को भी हाई कोर्ट ने स्वीकार कर लिया, जो तकनीकी रूप से देखा जाए तो वह संख्या वाले जनसंख्या का प्रतिनिधित्व नहीं कर रहा। और उस डेटा को ये लोग इतना कॉन्फिडेंस से बोल रहे हैं कि कई लोगों को तो उसमें सच्चाई भी नज़र आने लगती है। Jharkhand की सीमा बांग्लादेश से नहीं सटती, फिर भी यहाँ घुसपैठ हो रही है। यह बात साबित करने में ये लोग लगे हुए हैं। एक तरह से यह भी बड़ी बौद्धिकता की बात है। तो Hemant Soren का कहने का मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी की पूरी भारी भरकम तथाकथित पढ़े लिखे बौद्धिक लोग Jharkhand में बौद्धिक जहर फैलाने में लगे हुए हैं। उसी बौद्धिक जहर को तो हम लोग भी काउंटर करने में लगे हुए हैं। Jharkhand में भाजपा के द्वारा किए कुछ कामों पर Hemant Soren ने सवाल दागे हैं। जैसे उन्होंने पूछा कि भाजपा के शासनकाल में तेरह हजार स्कूल बंद किए गए। इसमें कोई दो राय नहीं कि रघुवर दास के समय में कई हजार स्कूलों को बंद कर दिया गया था। उसके संबंध में विधानसभा से लेकर सड़क तक सांकेतिक आंदोलन भी हुए, लेकिन उसी समय में प्राइवेट यूनिवर्सिटी और प्राइवेट स्कूल कुकुरमुत्ते की तरह खुल भी रहे थे। स्कूलों को बंद करने से सोलह लाख बच्चे प्रभावित हुए थे। वास्तव में देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी का विकास का यही मॉडल चलता है, जिसमें प्राइवेट पार्टी को अपना बिजनेस बढ़ाने का मौका दिया जाता है। जियो नेटवर्क के मामले में भी हमने देखा ही था कि किस तरह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बी एस एन एल छोड़कर जियो टेलीकॉम के प्रचार में लगे थे।
उसी तरह Jharkhand में भी प्राइवेट पार्टी को बढ़ावा देने के लिए रघुवर दास ने सरकारी स्कूलों को बंद करवाने का निर्णय लिया था, जो कि Jharkhand के आदिवासी और मूलवासियों के हितों के बिल्कुल विपरीत था। वैसे भी आदिवासी इलाकों में दो से पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्कूल हैं और कम बच्चे हैं बोलकर यदि स्कूलों को नज़दीकी बड़े स्कूलों में मिला दिया गया तो जो बच्चे अपने नज़दीकी स्कूल में पढ़ भी रहे थे वे पढ़ाई छोड़कर गाय बैल चराने में लग गए थे। आप कह सकते हैं Jharkhand के आदिवासी मूलवासियों का स्कूलों से ड्रॉप आउट के लिए भारतीय जनता पार्टी की रघुवर सरकार ही जिम्मेदार थी। Hemant Soren ने आरोप लगाया कि रघुवर दास सरकार के पाँच साल सिर्फ हाथी ही क्यों उड़े। इसमें Hemant Soren का कहने का मतलब मोमेंटम Jharkhand के आयोजन से था। ज्ञात हो, मोमेंटम Jharkhand को आयोजित करने के लिए जनता के टैक्स का सौ करोड़ रुपए से अधिक पैसे खर्च किए गए थे। इस दौरान दो सौ दस कंपनियों के साथ तीन दशमलव तीन नौ लाख करोड़ रुपए के निवेश के लिए एम ओ यू हुआ था। इन दो सौ दस कंपनियों में से दूसरे ही साल एक सौ इकतीस कंपनियों का तो कुछ पता नहीं चला और अगले कुछ सालों में बाकी बचे भी मोमेंटम Jharkhand के लोगों की तरह हाथी उड़ता है की तरह वे भी उड़ गए। इसके आयोजन में सौ करोड़ रुपए के घोटाले की भी जांच हो रही है। इस तरह से गलत रणनीति से किए गए काम के कारण Jharkhand से लाखों रुपए का निवेश तो चला ही गया, साथ ही लाखों लोगों को रोजगार के अवसर से भी हाथ धोना पड़ा और पैसा जो गया वो तो गया ही। फिर Hemant Soren ने एक्स के अपने पोस्ट में आरोप लगाया है कि भाजपा ने पाँच साल में ग्यारह लाख राशन कार्ड कैंसिल किए। आप खबरों को देख सकते हैं, उस समय इस पर भी काफ़ी विवाद हुआ था। उसके जवाब में हेमंत का दावा है कि उनके सरकार ने बीस लाख नए राशन कार्ड जारी किए हैं। उसी तरह Hemant Soren ने आरोप लगाया कि भाजपा की सरकार ने तीन लाख पेंशन काटे, जबकि इंडिया गठबंधन की सरकार ने चालीस लाख से ज़्यादा लोगों को पेंशन से जोड़ा है। इस समय एक्यूरेट डेटा के चक्कर में मैं नहीं जा रहा हूं। जो आरोप Hemant Soren ने लगाया है और उसके पीछे का कारण क्या है उसी को ही थोड़ा बहुत आपको जानकारी दे दे रहा हूं, ताकि जो बौद्धिक जहर भाजपा और उसके अनुषांगिक संगठन लगा रहे हैं उस पर आप सवाल उठा सकें। आज के समय में जे पी एस सी की कुछ परीक्षाएं होने से हो रही है, लेकिन भाजपा के पाँच साल में एक भी जे पी एस सी परीक्षा क्यों नहीं हुई? स्थानीय नीति आदि नहीं होने के कारण राज्य के आदिवासी और मूलवासी एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के लोगों का प्रतिनिधित्व सही ढंग से नहीं हो पाता। अभी भी Jharkhand अपना स्थानीय नीति या डोमिसाइल पॉलिसी नहीं होने के कारण कई समस्याओं से गुजर रहा है। इसमें कोई दो राय नहीं कि Hemant Soren के समय में कोशिश तो हुआ, लेकिन राज्यपाल के रूप में भारतीय जनता पार्टी ने अपना आदमी लगाकर कई सारे नीतियों को रोक के रख दिया और साथ ही न्यायपालिका की व्यवस्था भी कई जगहों पर अपर कास्ट को सहयोग करते हुए नजर आती है और आदिवासी और मूलवासियों के हित में बनाए गए ऐसे नियमों को रद्द कर देती है। दूसरा नजरिया यह भी हो सकता है कि झामुमो को भी अपना बौद्धिक समूह बना लेना चाहिए, जिस तरह भारतीय जनता पार्टी के लिए आर एस एस एक बौद्धिक समूह का काम करता है।
वैसे ही झामुमो का भी अपना बौद्धिक समूह खड़ा करना चाहिए ताकि कोई भी काम यदि रुकता है तो उसके क्या क्या विकल्प हैं उस पर त्वरित कार्रवाई की जा सके। Hemant Soren ने आरोप लगाया कि भाजपा ने अपने शासनकाल में युवाओं को साइकिल बनाने और केला बेचने की सलाह दे रहे थे। हालांकि यह भी काम है, लेकिन जब आप नौकरियों के लिए वैकेंसी नहीं निकालेंगे, सिर्फ पूंजीपतियों को ज़मीन देने में लगे रहेंगे, मोमेंटम Jharkhand जैसे आयोजनों से लाखों करोड़ रुपए लाने का सब्जबाग दिखाएंगे, लेकिन बाद में राज्य के युवाओं को साइकिल बनाने और केला बेचने की सलाह देंगे तो सवाल तो उठेगा ही। Hemant Soren ने भाजपा पर आरोप लगाया कि सरकारी कर्मियों को ओल्ड पेंशन स्कीम भाजपा के शासन में नहीं दी गई। फिर Hemant Soren ने आरोप लगाया कि भाजपा के शासनकाल में अडानी को गोड्डा पावर प्लांट के लिए ज़मीन दी गई और वहां की पूरी बिजली बांग्लादेश को बेची गई। Jharkhand के बिजली नियम के अनुसार पच्चीस परसेंट बिजली राज्य को मिलनी चाहिए, आज तक क्यों नहीं मिली? इस पर कई लोग सवाल उठाते रहे हैं कि इस समय तो Hemant Soren मुख्यमंत्री है, वही खुद अडानी पावर प्लांट को क्यों नहीं बंद करवा देते। एक्चुअली रघुवर दास के समय में राज्य के कानून से इसे कंट्रोल ना किया जा सके बोलकर Jharkhand की रघुवर सरकार और केंद्र की मोदी सरकार ने मिलकर अडानी ने जो जमीन बिजली उत्पादन के लिए लिया उसको स्पेशल इकोनॉमिक जोन में बदल दिया गया। ये पहला मामला था जिसमें सिर्फ एक काम के लिए उस जगह को स्पेशल इकोनॉमिक जोन घोषित कर दिया गया। अब यह मामला केंद्र सरकार के अधीन आ गया है। इसी कारण से Hemant Soren Godda power plant के मामले में असहाय नजर आते हैं। गोड्डा पावर प्लांट के लिए कोयला ऑस्ट्रेलिया से आता है। जमीन संथाल परगना के आदिवासियों की एस पी टी एक्ट का उल्लंघन करते हुए जबरन ली गई, बिजली बांग्लादेश को बेची गई। जहां के घुसपैठियों का मुद्दा भारतीय जनता पार्टी लगातार उठा रही है और खुद वे लोग बांग्लादेश की सीमा पर बी एस एफ के माध्यम से चौकसी करते हैं और शेख हसीना को घुसपैठ करके भारत में पनाह देते हैं। Jharkhand के आदिवासियों को गोड्डा पावर प्लांट से निकलने वाले प्रदूषण से रूबरू होना पड़ रहा है। मतलब बांग्लादेश में बिजली पहुंच रही है, अडानी पैसा कमा रहा है और संताल परगना के आदिवासी प्रदूषण से मरने के लिए बाध्य हैं। यही भाजपा का विकास मॉडल है। एक तरह से Hemant Soren ने भाजपा को याद दिलाया कि जो आप बौद्धिक जहर Jharkhand में फैलाना की कोशिश कर रहे हैं वह नहीं फैलने वाला, क्योंकि आपके शासन में किए गए कुकर्म Jharkhand की जनता जान रही है, समझ रही है। हालांकि झामुमो की सोशल मीडिया इकाई भी इस समय एक्स पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम आदि पर बहुत ही एक्टिव नजर आ रही है, जिस कारण से ये सारे मुद्दे जनता के सामने आ पा रहे हैं। गोदी मीडिया पर भरोसा नहीं होने के कारण Hemant Soren भी बहुत सारे आरोप अपने सोशल मीडिया अकाउंट से ही दे रहे हैं और कई सारे मीडिया समूह वहीं से उनके खबरों को छाप भी रहे हैं।
आरोपों का जवाब भी वे वहीं पर अधिकतर देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जहां भी सभा होती है तो उन सभाओं में उन सभी आरोपों का जवाब वे लोग दे भी रहे हैं। झूठ और जुमलों के कारण, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के प्रयास के कारण चुनाव का माहौल स्वच्छ नहीं रह गया है और इसके लिए जिम्मेदार तो भाजपा ही है। यह बात लोगों को समझ में आ जानी चाहिए। कहीं से भी हो, लेकिन जानकारी हमारे आपके बीच पहुंच जाना चाहिए, जिसका इस्तेमाल कर हम अपने लोग को ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक कर सकें और अपने समाज को भी जागरूक कर पाएँ। चलिए, इस वीडियो में इस समय तक के लिए इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। सबों को धन्यवाद। जोहार।